हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे biology की सेकंड क्लास के बारे में। फर्स्ट क्लास में हमने पढ़ा था biology का अर्थ और उसकी डेफिनेशन। आज का जो टॉपिक हमारा रहेगा जीवन की अवधारणा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे स्वतः जनन मत के बारे में। सबसे पहले ग्रीक दार्शनिकों एवं अरस्तु नामक वैज्ञानिक ने बताया कि जीवों यानी सजीवों की उत्पत्ति जो है निर्जीवों से हुई है, इसे स्वतः जनन मत कहा जाता है। यानी अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए स्वतः जनन मत के प्रतिपादक कौन है, तो आप आंसर दे सकते हैं अरस्तु। अरस्तु के साथ में ही कुछ अन्य ग्रीक दार्शनिक भी थे। अरस्तु के बारे में बता देते हैं, अरस्तु का संबंध ग्रीक यानी यूनान से है। वर्तमान में यूनान को हम यवन या ग्रीस के नाम से भी जानते हैं। ग्रीस की जो राजधानी है एथेंस है वर्तमान में। तो यहाँ हमारा जो प्रश्न था स्वतः जनन मत के प्रतिपादक कौन है, अरस्तु हैं। चलिए नेक्स्ट जो सिद्धांत है उसके बारे में बात करते हैं। हम जो टॉपिक कर रहे हैं biology का जीवन की अवधारणा को लेके, तो सेकंड जो सिद्धांत है जीवात जीवोत्पत्ति का सिद्धांत। जीवात जीवोत्पत्ति का सिद्धांत, यह सिद्धांत इटली के वैज्ञानिक हैं फ्रांसिस्को रेडी, उन्होंने दिया। इटली के वैज्ञानिक फ्रांसिस्को रेडी ने जीवात जीवोत्पत्ति का सिद्धांत दिया। इन्होंने बताया कि यानी ये फर्स्ट टाइम इन्होंने प्रयोग किया था, तो सर्वप्रथम प्रयोग द्वारा सिद्ध किया कि निर्जीव पदार्थ से जीव की उत्पत्ति नहीं हो सकती। यानी निर्जीव से निर्जीव पदार्थ से जीव की उत्पत्ति नहीं हो सकती। यह किसने प्रूव किया, किसने प्रयोग द्वारा सिद्ध किया, फ्रांसिस्को रेडी ने। और यह जो सिद्धांत था जीवात जीवोत्पत्ति का सिद्धांत था, यानी एक तरीके से इन्होंने अरस्तु के मत का खंडन किया था। अरस्तु ने जो मत दिया था स्वतः जनन मत, यानी उन्होंने कहा था कि निर्जीव से ही सजीव की उत्पत्ति हुई है, तो उस मत का खंडन किया है फ्रांसिस्को रेडी ने। फ्रांसिस्को रेडी की बातों का समर्थन जो किया लुई पाश्चर ने भी किया। लुई पाश्चर ने भी अपने एक प्रयोग से सिद्ध किया कि जो रेडी कह रही हैं वह सही है, यानी निर्जीव से सजीव की उत्पत्ति नहीं हो सकती। चलिए अब हम देखते हैं ओपेरिन का सिद्धांत, कंसेप्ट ऑफ ओपेरिन। ओपेरिन ने 1924 में अपना सिद्धांत दिया था। उन्होंने एक बुक लिखी है ओरिजिन ऑफ लाइफ। ये प्रश्न कई बार पूछा जाता है, ओरिजिन ऑफ लाइफ ये पुस्तक किसकी है, तो ओपेरिन की है। और इस जो बुक के अंदर उन्होंने अपने सिद्धांत के बारे में प्रतिपादन किया है, ये सिद्धांत समझाया है। और इस बुक में लिखा हुआ है पृथ्वी पर प्रथम जीव की उत्पत्ति जो हुई है वो किस प्रकार हुई है, उन्होंने इसे समझाने का प्रयास किया है।
ओपेरिन की परिकल्पना के अनुसार पृथ्वी पर सबसे पहले रासायनिक विकास हुआ, जिनसे जीव के लिए आवश्यक पदार्थों का निर्माण हुआ। सबसे पहले कोशिका सदृश विषाणु बना, यानी सबसे पहले कोशिका के समान ही एक विषाणु बनता है और विषाणु से एक कोशिकीय जीव बने और फिर इनसे बहुकोशिकीय जीव बने। यानी हम कह सकते हैं सबसे पहले विषाणु यानी वायरस बना, उससे एक कोशिकीय जीव बना और फिर बहुकोशिकीय जीव बने। हमने लास्ट वीडियो में भी बात की थी वैज्ञानिक जे बी एस होल्डन के बारे में। तो जो ओपेरिन का सिद्धांत था, ओपेरिन कंसेप्ट था, कंसेप्ट ऑफ ओपेरिन, उसका जो समर्थन किया है वह जे बी एस होल्डन ने किया है। तो ऐसी ही परिकल्पना अंग्रेज वैज्ञानिक जे बी एस होल्डन ने उन्नीस सौ उनतीस में प्रस्तुत की। इसके अनुसार पृथ्वी की उत्पत्ति से लेकर प्रथम जीवन की उत्पत्ति की पूरी प्रक्रिया को आठ चरणों में बांटा गया है। मतलब जो जे बी एस होल्डन ने अपना मत दिया है, अपनी परिकल्पना दी है, उसे आठ चरणों में कंप्लीट समझाया है। ओपेरिन की जो परिकल्पना है उसे यूरे और स्टेनले मिलर ने भी अपने प्रयोग से स्थापित किया है। मतलब जो ओपेरिन ने कहा है वह सही है। तो ओपेरिन के जो समर्थक हैं यूरे भी हैं, स्टेनले मिलर भी हैं, जे बी एस होल्डन भी हैं। आपको बता देते हैं पृथ्वी का प्रारंभिक वायुमंडल जो था अपचायक जल था, इसमें हाइड्रोजन का बाहुल्य था। जीवन की उत्पत्ति के समय O2 जो ऑक्सीजन है स्वतंत्र रूप से वायुमंडल में अनुपस्थित थी। तो यहाँ एक बात क्लियर आपको बता देते हैं, जीव से ऑक्सीजन की उत्पत्ति हुई है, ना कि ऑक्सीजन से जीव की। मोस्टली देखो आज हमें जीवित रहने के लिए सबसे ज़्यादा जो ज़्यादा ज़रूरी है वह ऑक्सीजन है। तो ऐसा लगता होगा कि पहले ऑक्सीजन आई और बाद में जीव आया, ऐसा नहीं है। पहले जीव आया है बाद में ऑक्सीजन आई है, ये बहुत बड़ी बात है, ध्यान रखिएगा। यानी पहले जीव की उत्पत्ति बाद में ऑक्सीजन की उत्पत्ति, यानी स्टार्टिंग के अंदर O2 नहीं थी वायुमंडल में। चलिए आगे बता, बताते हैं आपको। ओपेरिन के अनुसार रासायनिक पदार्थों के मिलने से प्रथम जीव की उत्पत्ति हुई और इसी परिकल्पना को यूरे और स्टेनले मिलर नामक वैज्ञानिक ने अपने एक प्रयोग द्वारा सिद्ध भी किया इस बात को। तो चलिए जानते हैं स्टेनले मिलर का प्रयोग। स्टेनले मिलर ने पृथ्वी के आरंभिक जो स्टार्टिंग थे प्रारंभिक वायुमंडल में उपस्थित पदार्थों मीथेन गैस, हाइड्रोजन, जलवाष्प, अमोनिया व टंगस्टन के विद्युताग्रों द्वारा चिंगारी की व्यवस्था की, जिसमें अमीनो अम्ल, सर, सरल शर्करा, कार्बनिक अम्ल व अन्य कार्बनिक यौगिक बने, जो कि ओपेरिन के रासायनिक विकास अथवा जीव रसायन उद्भव यानी रासायनिक सिद्धांत को सिद्ध करता है।
चलिए हम बता देते हैं किस तरह से एक प्रारंभिक जीव की संरचना का निर्माण हुआ या प्रथम जीव कैसे हुआ बना, उसके बारे में हम थोड़ी सी चर्चा करके आपको बता देते हैं। पृथ्वी पर उपस्थित तत्वों C carbon, H hydrogen, O oxygen, N nitrogen की आपस में भौतिक एवं रासायनिक क्रियाओं से रासायनिक विकास और जैविक विकास हुआ। तो आपको यहाँ ध्यान देना चाहिए कि सबसे पहले जो हुआ है रासायनिक क्रियाएं हुई है, जो पृथ्वी पर उपस्थित तत्व है उनके बीच रासायनिक क्रियाओं क्रियाएं हुई है, रासायनिक संयोग हुआ है, उन्हीं से बाद में उनके बाद में रासायनिक विकास हुआ है और फिर जैविक विकास हुआ है। तो कुछ हम इस तरह से समझ सकते हैं। पृथ्वी में आरंभिक काल में उपस्थित तत्व सी एच ओ एन, इनके रासायनिक संयोग से मैथेन, जल, अमोनिया का निर्माण हुआ। यह तो रासायनिक संयोग कह सकते हैं या रासायनिक क्रियाएं कह सकते हैं। इसके बाद में रासायनिक विकास हुआ, उसके अंदर रासायनिक विकास के अंदर अमीनो अम्ल, शर्करा, वसा अम्ल, न्यूक्लिक अम्ल, प्रोटीन, वसा का निर्माण हुआ और न्यूक्लियोप्रोटीन का निर्माण हुआ। न्यूक्लियोप्रोटीन जो है ना, यही विषाणु की उत्पत्ति का आधार बना, यानी सबसे पहले विषाणु की उत्पत्ति है, वायरस बना। ध्यान रखिएगा, जैसे मानव है, मानव एक बहुकोशिकीय जीव है, बहुकोशिकीय, और बहुकोशिकीय से पहले एक कोशिकीय जीव बना और एक कोशिकीय जीव से पहले विषाणु यानी वायरस बना। देखिए आज हम विषाणु वायरस के नाम से थोड़ा सा घबरा रहे हैं क्योंकि कोरोना वायरस का जब से नाम सुना है, लेकिन आपको बता देते हैं कि जब जीवन की उत्पत्ति हुई है तो सबसे पहले विषाणु ही बना है, सबसे पहले वायरस बना है, उसके बाद में वायरस से एक कोशिकीय जीव बना और फिर उससे बहुकोशिकीय जीव बना। यानी ये कह सकते हैं कि मानव आज अगर है तो वायरस की वजह से ही है। तो ये यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि वायरस एक तरीके से कितना अहम रोल निभाता है। तो आपको यहाँ ध्यान रखना चाहिए कि पृथ्वी की स्टार्टिंग में जो है सबसे पहले जो निर्माण हुआ है विषाणु का निर्माण हुआ है, विषाणु की उत्पत्ति हुई है और विषाणु की उत्पत्ति का जो आधार बना है न्यूक्लियोप्रोटीन बना है। तो न्यूक्लियोप्रोटीन का निर्माण हुआ, यही विषाणु की उत्पत्ति का आधार बना। अच्छा, साथ में बता देते हैं डीएनए और आरएनए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आरएनए का निर्माण हुआ, उसके बाद में डीएनए का निर्माण हुआ है। तो ये रासायनिक विकास था। अब जैविक विकास की अगर बात करें तो पृथ्वी पर सर्वप्रथम विषाणु की उत्पत्ति हुई और उससे एक कोशिकीय जीव की उत्पत्ति हुई, यानी विषाणु से एक कोशिकीय जीव बना। फिर बहुकोशिकीय जीव की उत्पत्ति हुई और जो सबसे पहले स्टार्टिंग का माना जाता है नील हरित शैवाल, और इसे ही पहला प्रकाश संश्लेषी जीव माना जाता है। यानी पहला प्रकाश संश्लेषी जीव है नील हरित शैवाल, यह बहुकोशिकीय जीव कह सकते हैं इसको। तो यह जैविक विकास था। अच्छा, अब आपको जानना चाहिए कि जैव विकास जो शब्द है, जैव विकास शब्द, उसका यूज सबसे पहले यानी ये शब्द किसने दिया? तो यह शब्द हर्बर्ट स्पेंसर ने दिया, हर्बर्ट स्पेंसर ने दिया।
आपको यहाँ इसकी परिभाषा भी पता होनी चाहिए कि जैव विकास कहते किसको हैं। सरलतम संरचना वाले सजीव के जटिल संरचना वाले जीवों में क्रमिक परिवर्तन को ही जैव विकास कहते हैं। सरलतम संरचना वाले सजीव में या सजीव की जटिल संरचना वाले जीवों में क्रमिक परिवर्तन को ही जैव विकास कहते हैं। तो जैव विकास शब्द किसने दिया? हर्बर्ट स्पेंसर ने दिया। अच्छा, एक प्रश्न बनता है कि जैव विकास का जनक कौन है? जैव विकास का जनक, ऑर्गेनिक इवोल्यूशन का जनक कौन है? तो एम्पिडोक्लीज। एम्पिडोक्लीज जो है जैव विकास का जनक है। जैव विकास का जनक कहा जाता है एम्पिडोक्लीज को। तो आज की वीडियो में हमने जीवन की अवधारणा के बारे में जाना। इससे पहले वीडियो में हमने बायोलॉजी का मीनिंग और उसकी डेफिनेशन जानी थी, और आज की वीडियो में सेकंड वीडियो है ये बायोलॉजी की, इसके अंदर हमने जीवन की अवधारणा को समझा। तो ध्यान से रिपीट करके आप एक बार और इस वीडियो को देख सकते हैं, आपको याद हो जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही।